Hello everyone, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So आज के video में हम डिस्कस करेंगे, जानेंगे postal assistant पोस्ट के बारे में। Postal assistant को शॉर्ट में पीए कहते हैं। आपने postal assistant and sorting assistant ये दो नाम सुने होंगे। ये दोनों पोस्ट Post office में आती हैं। पोस्ट जो डाक विभाग है हमारा, पोस्टल डिपार्टमेंट, इसके अंतर्गत ये दोनों ही पोस्ट आती हैं। एंड Post office में ज़्यादातर जो कैंडिडेट हैं वो पीए ऐसे पोस्ट पर भर्ती होना चाहते हैं। मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें आपको पीए एसए के बारे में फुल इंफॉर्मेशन दी थी, लेकिन वो वीडियो लगभग एक दो साल हो गए होंगे अपलोड किए हुए। तब से लेकर के अभी तक काफ़ी कुछ चेंजिंग हुई है पीए एसए पोस्ट भर्ती में। एलिजिबिलिटी कंडीशंस चेंज हुई है, salary चेंज हो गई है, यानी salary इंक्रीज हुई है, साथ में इसका सिलेक्शन प्रोसीजर चेंज हुआ है। इनफैक्ट अब आपको पीए एसए बनने के लिए जो एग्जामिनेशन आप पहले दिया करते थे, अब आपको वो एग्जामिनेशन नहीं देना होता है। अब एक न्यू एग्जामिनेशन आपको postal assistant या सॉर्टिंग असिस्टेंट पोस्ट पर भर्ती होने के लिए देना होगा। तो ये आप सभी के, क्योंकि वो प्रीवियस वीडियो था उसमें मैंने जो इन्फॉर्मेशन दी है और अभी जो चेंजिंग हुई है वो लेकर के आप लोगों के जो कंफ्यूजन है, जो क्वेश्चन है, वो सारे आज के इस video में मैं क्लियर करूंगी। एंड I am sure ये वीडियो देखने के बाद आपको पीए एसए पोस्ट से रिलेटेड सारे डाउट्स जो भी हैं आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। तो अगर आप भी डाक विभाग में पीए या एसए की पोस्ट पर भर्ती होना चाहते हैं, वीडियो को कंटिन्यू रखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। हम इस video में पीए एसए का वर्क क्या होता है, इसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशंस देखेंगे, जिसमें कि क्वालिफिकेशन जो कि चेंज हो गई है, पहले कुछ थी अभी चेंज हो गई है। थर्ड इसमें आपका एज क्राइटेरिया, इसके बाद salary एंड आपको कौन सा एग्जामिनेशन देना होगा। सारे आपके ये पॉइंट्स दिए गए हैं, यही आज के इस video में हम कवर करने वाले हैं। Video में बने रहिए, वीडियो आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल रहे, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। एंड इसी तरह के अदर किसी Topic या पोस्ट के बारे में आप इंफॉर्मेशन चाहते हैं, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी कैंडिडेट डाक विभाग में, यानी जो पोस्टल डिपार्टमेंट है, Post office है, इसमें अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो इसमें टेंथ से लेकर के ग्रेजुएट लेवल की, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की भी पोस्ट होती हैं। लेकिन जो हम बात करेंगे postal assistant की, postal assistant को हिंदी में डाक सहायक, dak sahayak के नाम से भी जाना जाता है। तो dak sahayak की जो पोस्ट है, इसका अगर हम मेनली वर्क देखें तो इनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो कार्यालय के रख रखाव की होती है। कार्यालय का रख रखाव करना, एंड इसमें dak sahayak की भर्ती जो की जाती है, ये वहाँ जो ऑफिस है वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स का को प्रारूपित करता है। ऑफिस मैनेजमेंट, डाटाबेस एंट्री, इस तरह की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो वर्क हैं, ये postal assistant के द्वारा किया जाता है। जैसे कि मेल ट्रांसफ़र करना, ये जो वर्क है ये postal assistant के रहते हैं। अगर कोई पोस्ट है और उसको रिसीव नहीं किया गया है जहां भी भेजी जानी थी, तो इसको वापस से भेज देना भी पीए का वर्क रहता है। यानी जो पोस्ट आई हुई है उनको भी मैनेज करना, या कोई ग्राहक अगर आते हैं और उनको कोई क्वेरी होती है Post office में, तो postal assistant के द्वारा वो मिलकर के डिस्कस या उनके जो प्रॉब्लम है वो आप सॉल्व करते हैं, उनको जो भी क्वेरी है आप उसको क्लियर करते हैं। ओके, तो ये आपका वर्क रहता है। एंड जो पोस्ट होती है, जो डाक होती है, इसको आजकल सभी जगह कंप्यूटर का यूज़ हो रहा है, तो जो डाक होती है उसको कंप्यूटर में अपडेट करने का कार्य भी postal assistant का ही होता है। और ये जो postal assistant या सॉर्टिंग assistant की जो पोस्ट है, ये सेंट्रल डिपार्टमेंट यानी जो डाक विभाग है हमारा, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब रहती है, ग्रुप सी की नॉन गजेटेड पोस्ट रहती है। ठीक है, इसके बाद अगर अब आपको लगता है कि आप dak sahayak या postal assistant बनना चाहते हैं, तो इसके लिए आपके पास क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए? तो पीए या ऐसे बनने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन। मिनिमम आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है किसी भी डिसिप्लिन में, किसी भी सब्जेक्ट से, आपने बीए, बीकॉम, बीएससी, जो भी आपका इंटरेस्ट था आपने सब्जेक्ट लिया, आपने अपना ग्रेजुएशन किया। मैटर नहीं करता है कि आपका किस सब्जेक्ट से आपने किया हुआ है। एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि कुछ टाइम पहले मैंने जो फर्स्ट वीडियो डाला था उसमें जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है चेंज हुई है। तो पहले जो पीएसए की पोस्ट होती थी वो ट्वेल्थ लेवल की होती थी, आफ्टर ट्वेल्थ आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होते थे। लेकिन अभी इसमें जो चेंजिंग हुई है, ग्रेजुएशन इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन कर दी गई है, तो अब ग्रेजुएशन बेस पर ही कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। ओके, अब अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो क्वालिफिकेशन तो आप फुलफिल कर रहे हैं, लेकिन इसमें आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए? तो पीएसए पोस्ट के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो 18 से 27 साल के बीच होना चाहिए अगर आप एक जनरल कैंडिडेट हैं। अगर रिजर्व कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के accordingly S C S T candidate को 5 इयर्स का, ओबीसी कैंडिडेट को 3 इयर्स का एंड अदर जो पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट हैं उनके लिए उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली 10 टू 15 ईयर तक का रिलैक्सेशन मिल जाता है।
तो ये यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, अगर आप इसको फुलफिल करते हैं देन अब आपको कौन सा एग्जाम देना होगा पीएएसए बनने के लिए। तो देखिए, जब पहले पीएएसए की पोस्ट के लिए notification रिलीज होता था तो कई लोगों का ये क्वेश्चन है कि क्या ये notification post office के द्वारा, इंडिया पोस्ट के द्वारा रिलीज किया जाता है। तो देखिए, जो पीएएसए पोस्ट है इसके लिए जो notification है वो, अ, इंडिया पोस्ट के द्वारा भी रिलीज किया जाता है एंड एसएससी के द्वारा भी रिलीज किया जाता है। अब ये दोनों में क्या अंतर रहता है? तो जो प्रमोशन के थ्रू भर्ती की जाती है, प्रमोशन होता है, उनका notification इंडिया पोस्ट की वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन जो फ्रेशर्स के लिए वैकेंसी आती है postal assistant, sorting assistant post के लिए, ये staff selection commission means SSC के द्वारा notification रिलीज किया जाता है। तो अगर आप as a fresher PASA post के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो आपको एसएससी की वेबसाइट पर अपडेट रहना चाहिए। एसएससी के द्वारा इसका notification रिलीज किया जाता है। अब एसएससी के द्वारा कौन सा notification या कौन सा एग्जामिनेशन आपको देना होगा, क्योंकि एसएससी के द्वारा तो बहुत से एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाते हैं, टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएट एंड सारे आपने देखा भी होगा, अगर आप एक जॉब सीकर हैं तो आपने सर्च किया होगा। देन आपको कौन सा एग्जाम देना होगा। तो पीएएसए की जो पोस्ट है इसके लिए क्वालिफिकेशन मिनिमम है ग्रेजुएशन। तो अब आपको एसएससी के द्वारा जो ssc cgl examination कंडक्ट कराया जाता है वो एग्जामिनेशन आपको देना होगा। उसी में आपके, अ, जो postal assistant and sorting assistant की पोस्ट भी रहती है। ओके, पहले आप एसएससी सीएचएसएल का एग्जाम देते थे, लेकिन अब ssc cgl का एग्जाम आपको देना होगा। ssc cgl में ही आपकी पोस्टल और सॉर्ट, अ, सॉर्टिंग असिस्टेंट की पोस्ट इंक्लूड कर दी गई है। अब हम बात करेंगे इसमें आपकी salary कितनी होती है। तो salary आपकी वेतन, अ, पे मैट्रिक्स लेवल 4 से salary रहती है 25,500 से 81,100। साथ में इसमें आपके जो अदर अलाउंसेज हैं गवर्नमेंट के वो आपको यहाँ पर मिल जाएँगे। एंड हाँ, यहाँ पर जो eligibility है वो ग्रेजुएशन तो है ही, साथ में कंप्यूटर की नॉलेज आपको होनी चाहिए, क्योंकि कंप्यूटर का वर्क भी आपको रहता है डेटा अपडेट करने का, जैसा कि मैंने आपको बताया था। एंड इसका सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसीजर आपको सीजीएल एग्जामिनेशन देना है। तो सीजीएल एग्जामिनेशन किस तरह से होता है, सिलेबस क्या है, इस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है। आई बटन पर या एंड स्क्रीन पर आपको वीडियो लिंक प्रोवाइड कर, कर दी, कर दी जाएगी, तो वहाँ से आप विजिट कर लीजिएगा। ओके, अब अगर आपके मन में कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इसी तरह से आप अदर किसी पोस्ट या, अ, जॉब प्रोफाइल्स या एंट्रेंस एग्जाम कोर्सेज से रिलेटेड आप वीडियो चाहते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you.